क्यूं? मैं हमेशा हमेशा के लिए तुम्हारे भाज आका हूए जब बारा चोखड तक आई, तब? ना? ना पारूँ अभी भी वक्त है मैं जैसे भी होगा अपने माता पिता को मना लूँगा मैं कह दarta महाता पिता है तो मेरे नहीं तुम्हारी परिवार की इज़त है, तो हमारी नहीं, तुम्हारे माता पिता जमीनदार, तो मेरे कुछ भी नहीं मैंने तुम्हे दोगाने दिया है पर। फिर क्यों छोड़कर गए थे तुम, और और वो चिथी पर तुम तो जानते हो कि तुम्हारा देव कोई भी काम सोच समझ कर नहीं करता है, वो मेरी ना समझी थी ना समझी, ऐसी कैसी ना समझी तुम्हारी देव, कि जब जहां आकर कंगर पहना गए, जब जहां जिथी लिगती कि हमारे बीच कोई प्यार नहीं, ना समझी हमारे जानी का वाक्त आ चुका है मैं इस शादी को नहीं मानता क्या फरक पड़ता है जब मैं मानती हूँ अगर ऐसा है तो मैं सब के सामने जाकर कह दूँगा बद्नामी फैलाना चाहती हूँ मैं फैलाओंगा बद्नामी मैं तुम ऐसा सोच भी कैसे सकती हो पारो अगर फिर से तुमने ऐसा कहा क्या करोगे मारोगे मुझे वर्चपन से लिके आज तक अपना अधिकार समझते आया हो मुझ पर और चब मैंने अपना अधिकार मांगा तो मुझ फिर लिया इतना गुरूर अच्छा नहीं क्यों ना करू गुरूर तुम्हारे पास है ही क्या देव सिर्फ रूप और दॉलत मेरे पास गुण भी है रूप भी है और आज के बाद दॉलत भी आज यह तुम्हारी हमारी बराबरी होगी देव अगर लोग तुम्हें जमीदार कहेंगे तो मैं भी ठकराइन सुनकर इत्राओंगी इतना खुरूर इतना खुरूर तो चांद को भी नहीं कैसे करता वो खुरूर उस चांद पर दाग जो है देख यह तुमने क्या कहती